Hello students, welcome to LGI online classes. This is Deepti, class 6 science lesson third clothing. Today's topic is second. तो लास्ट टाइम मैं आपको बता कर गई थी कि मैं आपको नेचुरल फाइबर्स के बारे में बताऊंगी एंड सिंथेटिक फाइबर के बारे में बताऊंगी। तो प्लीज़ कंसंट्रेट, देखिए आप लोग, हम पढ़ाना स्टार्ट करते हैं। तो today's topic is natural fibres. Natural fibres तो देखते हैं हम लोग, लिखा है नेचुरल फाइबर्स के बारे में जानते हैं। तो fibres obtained from natural source as term as natural fibres. जो रेशे हमें प्राप्त होते हैं वो प्रकृति स्रोत से प्राप्त होते हैं, जिसे हम नेचुरल फाइबर्स कहते हैं। ये दो कैटेगरी में रखा गया, दो वर्गीकरण में रखा गया है। तो पहला है हमारा नेचुरल फाइबर्स और सेकंड है हमारा एनिमल्स फाइबर। तो हम पहले प्लांट फाइबर के बारे में बताएंगे कि plant fibres क्या होते हैं। Plant fibres are obtained from plant sources, मतलब जो हमारे प्लांट पौधे से जो रेशे प्राप्त होते हैं वो प्लांट सोर्सेज कहलाते हैं। क्या-क्या प्राप्त होता है? कॉटन प्राप्त होता है, जूट है, लिनन है, हेम्प है, रेमिन है। एग्जाम्पल ऑफ plant fibre. ये सब किससे प्राप्त होते हैं? ये सारे हमारे प्लांट से प्राप्त होते हैं। तो एक आपको चित्र भी दिख रहा है हमारा, कॉटन, कॉटन का पेड़ है ये, जिसमें कॉटन वॉल्स होती है। कॉटन वॉल्स जब निकलती है तो कॉटन वॉल्स को गिनिंग किया जाता है। आगे आपको पता चल जाएगा, गिनिंग एक मशीन होती है जो हमारे, आपने देखा होगा जब हम लोग रजाई वजाई भरवाने जाते हैं तो उसके पास एक मशीन सी लगी होती है, उसमें पुरानी रुई को डाल देते हैं और उसमें से नई रुई निकलती है। लेकिन ये एक पौधा है हमारा, पौधे से ही और एक्स्ट्रा रुई निकलती है, जिसका प्रयोग हम लोग नेचुरल फाइबर्स में करते हैं। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आ रहा है हमारा एनिमल्स फाइबर। तो एनिमल्स फाइबर्स क्या है? Animals fibre are obtained from animal source, wool, silk, wool है, सिल्क है, fur and example animal fibre. हम जानवरों से जो रेशे प्राप्त करते हैं वो नेचुरल सोर्स कहलाते हैं, जिसमें ऊन, सिल्क, फर ऐसे ऐसी कुछ चीज़ें प्राप्त होती हैं, ऐसे रेशे प्राप्त होते हैं जिन्हें हम एनिमल्स फाइबर्स कहते हैं। तो wool is obtained from the fleece, fleece of sheep of and the hair. अब जैसे लिखा है ऊन हमें किससे प्राप्त होती है? ऊन लिखा है हमारा, wool is obtained from the fleece of the sheep, sheep से प्राप्त होता है। उसके जो बाल होते हैं उनके बालों को निकाल लिया। याक जो हमारा पहाड़ी सांड होता है उससे, कैमल ऊँट से, ऊँट हमारा तिब्बत के पठार की तरफ पाया जाता है, नेपाल की तरफ, ठीक है। और जो हमारा सीप है वो भारत के उत्तरी क्षेत्रों में पाया जाता है। याक हमारा है तिब्बत के ठंड तथा वीरान पठार नेपाल की तरफ पाया जाता है। तो प्लीज़ आप नोट डाउन करते जाएं। अल्-, अल्पाका नाम की जो बकरी है, अल्पा, अल्पाका नाम की जो बकरी है वो आइसल ड्रिंग भेड़ की तरह भेड़ बोला जाता है। आइसल ड्रिक, आइसल ड्रिक, डिक भेड़ कहा जाता है, जस्ट लाइक बकरी के बकरी बोला जाता है इसको। नेक्स्ट लिखा है हमारा अंगोरा रैबिट। ये क्या है हमारा, इसको टर्क, ये कहाँ पाया जाता है, ये टर्की और फ्रांस की तरफ पाया जाता है। तो हम फिर से बता दे रहे हैं, सीप से जो भेड़ होते हैं उनके बालों से ऊन मिलती है। याक, याक जो पहाड़ी सांड बोलते हैं, जो हमारे ज़्यादातर कहाँ पाए जाते हैं, भारत के उत्तरी क्षेत्रों में पाया जाता है, जैसे तिब्बत के, तिब्बत के तिब्बत के तथा तिब्बत के ठंड तथा वीरान पठार नेपाल में पाया जाता है। और अल्पाका गॉट को, अल्पाका गॉट को आइसल डिक भेड़ कहा जाता है। और अंगोरा रैबिट को ये कहाँ पाया जाता है, ये टर्की और फ्रांस में पाया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा लिखा है कि ये फर जो रेशे हैं ये क्या है, फर ये रेशे क्या हैं, इनके बारे में जानेंगे। अब ये रेशे क्या है कि fur of various animals such as a rabbit, जो रेशे ऊपर के, जो खरगोश के ऊपर रेशे पाए जाते हैं, beaver beaver mill mink and the muskrat is also use for clothing. जो इन लोगों के जितने भी फर रेशे प्राप्त होते हैं इनसे कपड़े बनाए जाते हैं। Silk is obtained from the silk worm with the large white moth caterpillar. मतलब कहने का है कि ये आपको एक चित्र दिख रहा है कि ये सिल्क वॉर्म है, ये हमारा रेशा छोड़ देता है। सीप भी है, याक भी है, इनके जो रेशे होते हैं बड़े-बड़े रेशे होते हैं। और सिल्क वार्म, सिल्क वार्म से केवल सिल्क प्राप्त होती है और अदर रे और अदर जानवरों के इसके रेशे से कपड़े बनाए जाते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि ये हमारा जो चित्र है ये थोड़ा हमने यूनिक सा रखा है और आपके चित्र में कुछ अलग से दिए गए हैं, तो हम चाहेंगे कि आप इस प्रकार से चित्र ही भी बनाते जाएं तो आप, आपको अच्छा पढ़ने में लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हमारा लिखा है सिंथेटिक फैब्रिक। अब हम सिंथेटिक फैब्रिक के बारे में जानेंगे कि ये सिंथेटिक फैब्रिक होता क्या है। सिंथेटिक फैब्रिक है हमारा कि fibres manufacture in factory using the chemical are called synthetic fabric and artificial fabric.
काम कहने का मतलब कि जो रेशे हमारे सिंथेटिक फैब्रिक को हम आर्टिफिशियल फैब्रिक भी कहते हैं। जैसे कहने का मतलब है कि आर्टिफिशियल फैब्रिक हमारे केमिकल और फैक्ट्रीज़ में बनाए जाते हैं। अब जैसे नायलॉन है, पॉलिस्टर है, रेयॉन है, पीवी पीवीसी है, टेरिलन है। मतलब कहने का ये इतने प्रकार के हमारे कुछ फाइबर्स पाए जाते हैं। ये सारे के सारे नकली हैं, सिंथेटिक फाइबर्स हैं और ये केमिकल के द्वारा बनाए जाते हैं, फैक्ट्रियों में बनते हैं। आपको रील दिख रही होंगी तो ये सारी रीलें नायलॉन की बनी हुई हैं, नायलॉन रेशों की। अब नायलॉन को हम कुछ एक्सप्लेन करना चाहेंगे तो आप देखिए ध्यान से, नायलॉन क्या है। नायलॉन से हमारा बनता है तो ये हमारे जितने भी रेशे पाए जाते हैं वो हमारे नायलॉन है, पॉलिस्टर है, रेयन है, पीवीसी एंड टेरिलन है। ये जितने भी रेशे पाए जा रहे हैं ये सिंथेटिक फाइबर्स हैं और ये हमारे आर्टिफिशियल फाइबर हैं। ये हमारे फैक्ट्रियों में केमिकल को यूज़ करके बनाए जाते हैं। ठीक है, अगर हम चा, चाहते हैं, अगर आपको समझ में ना आया हो तो प्लीज़ आप हमें मैसेज करके ज़रूर बताएं। ओके, अभी के लिए बाय बाय। नेक्स्ट टॉपिक जल्दी लेकर आऊँगी। Good bye.